नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. अमेरिका में रिकॉर्ड तौर पे महंगाई दर बढ़ा है, जो कि 40 सालों में सबसे ज्यादा महंगाई है। और ये क्यों हुआ है? क्योंकि कोविड के टाइम अमेरिकी सरकार और उनका जो आप रिजर्व बैंक कह सकते हैं, यूएस फेड जिसको कहते हैं, उन्होंने बहुत भारी मात्रा में डॉलर छापा और लोगों के हाथ में दे दिया। और उससे क्या हुआ कि देश में चीज़ों की मांग बढ़ी, लोगों के हाथ में पैसा आया, वो खरीदने लगे चीज़ें। लेकिन ज़्यादातर अमेरिकी लोगों ने क्या किया, ड्यूरेबल पर खर्चा किया, जैसे कि वॉशिंग मशीन, रेफ्रिजरेटर, टीवी और जो कंप्यूटर, फोन वगैरह जो घर से काम करने के लिए ज़रूरी था, है ना, तो उन चीज़ों को खरीदा। और जिसको हम सेवाएं कहते हैं, जैसे कि रेस्टोरेंट में जाना हो या सिनेमा देखना हो, एंटरटेनमेंट कहीं पे हो, ऐसे सेवाओं पर खर्च उन्होंने कम किया है। यही अगर हम देखें कि फरवरी 2020 जो कि प्री कोविड मंथ था, महीना था अमेरिका में, उसके तुलना में अगर देखा जाए तो इस वक्त अमेरिका में लगभग 22% खर्च बढ़ा है ड्यूरेबल पे। ड्यूरेबल जिसको जैसे कि मैंने बताया फ्रिज, टीवी, गाड़ी इत्यादि, घर, इस पर 22% बढ़ा है खर्चा औसतन। लेकिन जो सेवाएं हैं उस पर खर्च घट गया, यानी सेवाओं पर कम खर्च करने से वैसे ही पैसा ज्यादा था लोगों के पास, और भी पैसा उनके हाथ में आ गया जो वो ड्यूरेबल पर खर्च करने के लिए तैयार थे। और इसके कारण क्या हुआ है कि अमेरिका में इंपोर्ट बहुत तेजी से बढ़ा है। जैसे अगर हम देखें कि कंटेनर वॉल्यूम, कंटेनर वॉल्यूम क्या होता है, जिसमें सामान आता है, कंटेनर वॉल्यूम को अगर देखा जाए तो 2020 के तुलना में लगभग 23% कंटेनर वॉल्यूम बढ़ा है 9 बड़े पोर्ट में अमेरिका के। और 2019 जो कि कोविड के पहले, बिल्कुल पूरे पहले का था, उसके तुलना में भी 16% बढ़ा है। लेकिन इसके बावजूद, इतना सारा इंपोर्ट होने के बावजूद दुनिया में कंप्यूटर चिप की कमी है और शॉर्टेज है कंप्यूटर चिप की। और इसके चलते क्या हुआ कि आ, हम कंप्यूटर चिप लगभग 21% चीज़ें जो अमेरिका में बनते जीडीपी के तौर पे, उसमें कंप्यूटर चिप की ज़रूरत होती है। सिर्फ कंप्यूटर में नहीं, वो टीवी हो, फ्रिज हो, आजकल तो बल्ब में भी कंप्यूटर चिप लग गया है। तो 21% जीडीपी कंप्यूटर चिप पे डिपेंड करता है और उसका शॉर्टेज हुआ है तो उसके दाम बढ़ रहे हैं। और इससे गोल्डमैन सैक्स का अनुमान है, गोल्डमैन सैक्स एक बड़ा मार्केट में इन्वेस्टिंग कंपनी है, बैंक है, इन्वेस्टमेंट बैंक है, उनका अनुमान है लगभग 3% अमेरिका में चीज़ों के दाम, ये जो चीज़ें हैं जिसको कंप्यूटर चिप की ज़रूरत है, उनके दाम बढ़ेंगे। गाड़ियों की आप जानते हैं कंप्यूटर चिप से दुनिया भर में गाड़ियों की जो मैन्युफैक्चर होता है, पैदावार, वो घट गया है। और इसके बावजूद, इंपोर्ट होने के बावजूद एक और चीज़ हुआ है, पोर्ट पे सामान आ रहा है लेकिन दुकानों तक नहीं पहुंच रहा है, फैक्ट्री तक नहीं पहुंच रहा है, क्योंकि अमेरिका में लगभग अस्सी हजार ट्रकों की शॉर्टेज है। शॉर्टेज ट्रकर्स की, जो ट्रक चलाते हैं उनकी शॉर्टेज है और पीक डिमांड की तुलना में लगभग अस्सी हजार ट्रकर कम है अमेरिका में। और ये इसका एक बड़ा कारण, और डॉक में भी कम, कमी है, इसका एक कारण है कि कोविड के चलते लोग घर पे बैठे हुए, काम पर वापस नहीं जा रहे हैं। अगर उनको बहुत ज़्यादा वेतन दिया जाए तो फिर शायद जाए, नहीं तो वो घर पे बैठे हुए हैं, जो पैसा आता है हाथ में उसी से चला रहे हैं। और इसके चलते अमेरिका में लेबर का शॉर्टेज हो रहा है। और उसके चलते एक और चीज़ हुआ है कि कंपनियों का बिजनेस जितने भी है उनका जो लेबर पर खर्चा है वो बढ़ा है। और इससे क्या हो रहा है, वो दाम अपने बढ़ा रहे हैं। एक तो शॉर्टेज है चीज़ों का, जो इनपुट है उसके दाम बढ़ रहे हैं और ऊपर से लेबर का दाम भी बढ़ रहा है, तो वो दाम बढ़ा रहे हैं। तो इसके चलते अमेरिका में, जैसे मैंने कहा, बहुत ज़्यादा महंगाई दर बढ़ रहा है। साथ में ये जो आसानी से पैसे मिल रहे हैं, लोन मिल रहा है, इससे क्या हुआ, एक रियल एस्टेट बूम फिर से अमेरिका में आया है बहुत सालों बाद। रियल एस्टेट के दाम हर एक शहर में बहुत तेजी से बढ़े, लगभग नब्बे परसेंट, नब्बे प्रतिशत शहरों में रियल एस्टेट के दाम बढ़े। और इसका एक कारण ये भी है कि ऐसे लोग भी इन्वेस्ट कर रहे हैं इस वक्त जो वहां रहना नहीं चाहते, वो इसलिए खरीद रहे हैं क्योंकि दाम बढ़े, जिसको स्पेक्यूलेशन कहा जाता है, उसके लिए भी दाम बढ़े। अगर हम देखें अप्रैल से जून के बीच एक साल की तुलना, पिछले साल की तुलना में तेईस प्रतिशत रियल एस्टेट के दाम बढ़े हैं। और अगर हम जुलाई से सितंबर लें तो उसमें भी रियल एस्टेट के दाम लगभग सोलह प्रतिशत बढ़े हैं। अगर बहुत सालों का एवरेज देखा जाए तो सिर्फ साढ़े तीन प्रतिशत के रेट से रियल एस्टेट के दाम बढ़ते हैं करोगे तो आप देख लीजिए किस तरीके, किस तेजी से रियल एस्टेट के दाम बढ़े हैं। इसका कारण बड़ा है कि बहुत आसानी से लोग होम लोन लोगों को मिल रहा है। इसके चलते जो महंगाई हो रहा है, इसके चलते अब यूएस फेड यानी वहां का जो रिजर्व बैंक आप कह सकते हैं, वो क्या कर रहे हैं, जिस तेजी से पैसे छापती है उसको घटा रही है, मनी सप्लाई को घटाने वाली है, ये अनाउंस हुआ है अभी अभी। और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि अगले साल तीन इंटरेस्ट रेट बढ़ने का सिलसिला चल सकता है, यानी कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा। और इंटरेस्ट रेट बढ़ने से क्या होता है, इंटरेस्ट रेट जब बढ़ता है तो एक तो होता है कि डिमांड कम हो जाती है, लोग जो लोन लेके चीज़ें खरीदते हैं उसके उसका डिमांड कम हो सकता है। दूसरी बात है कि जब जो बिजनेस है वो पैसा लोन लेकर इन्वेस्ट करते हैं वो भी कम हो सकता है, तो दोनों पर इंपैक्ट पड़ सकता है। और इसलिए बहुत सारे अर्थशास्त्री, बड़े-बड़े अर्थशास्त्री अमेरिका के कह रहे हैं कि स्टैगफ्लेशन आने वाला है, मतलब इन्फ्लेशन के साथ-साथ मंदी, स्टैगफ्लेशन अमेरिका में आने वाला है। और उसका आ, असर क्या होगा? अजीब बात यह है कि जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो क्या होता है, अमेरिकी डॉलर का दाम बढ़ जाता है, क्योंकि जितना भी इन्वेस्टमेंट देश के बाहर होता है वो सोचते हैं भैया इंटरेस्ट रेट तो बैंक में रख के ज़्यादा मिल रहा है हमारे देश में, तो हम बाहर क्यों इन्वेस्ट करें, वहाँ पे ज़्यादा रिस्क है, वहाँ पे तो अगर इंडिया में करें तो रुपये वीकेन हो सकता है, तो मेरा लॉस है, तो वो वापस जाने लगता है। और इससे क्या होगा, जब फॉरेन इन्वेस्टर जो है, जो वापस हमारे मार्केट से या इमर्जिंग मार्केट जिसको कहते हैं इंडिया जैसे, उससे निकलने लगते हैं, क्योंकि पैसा, क्योंकि रुपी वीकेन होता है। और इससे मैं एक आपको दिखाता हूं कि जब भारतीय मार्केट से निकल निकलते हैं फॉरेन इन्वेस्टर तो मार्केट भी गिरता है, और इसका असर हम देख रहे हैं, क्योंकि आप देखिए कि जो बड़े बड़े एफआईआई है, जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, वो ऑलरेडी बेचना उन्होंने शुरू कर दिया भारतीय मार्केट में। क्योंकि आप देखिए कि मई बीस, 2020 से सितंबर 2021 तक जो एफआईआई है उन्होंने स्टॉक मार्केट में, इक्विटी मार्केट जिसको कहते हैं, उसमें अड़तीस दशमलव पाँच बिलियन डॉलर का खर्च का टोटल स्टॉक खरीदा, ठीक है, कुल स्टॉक उन्होंने खरीदा है। लेकिन 18 अक्टूबर से 15 दिसंबर, जो एक लगभग एक महीना आप कह सकते हो, उसमें उन्होंने साढ़े चार बिलियन डॉलर बेच डाला, यानी उन्होंने शुरू कर दिया है निकलना। और अगर जिसको कहते हैं कि वो डॉलर और भी स्ट्रांग होगा या इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो और भी निकल सकता है, और इससे रुपी वीक होगा, डॉलर के अगेंस्ट रुपी वीक होगा, रुपए का दाम घटेगा एक्सचेंज रेट में, और इसका मतलब क्या है कि इंपोर्ट चीजें जो हम करते हैं उनके दाम बढ़ जाएंगे, है ना। और सबसे बड़ा इंपोर्ट, जो महत्वपूर्ण इंपोर्ट हमारा है, वो है कच्चा तेल, जिससे पेट्रोल डीजल बनता है। और आपको मैं बताता हूं कि जब इंपोर्ट के दाम बढ़ेंगे, कच्चे तेल का दाम बढ़ेगा और पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ेगा, तो महंगाई दर हमारे देश में बढ़ेगा। और एक चीज आपको बताऊं कि महंगाई दर हमारे देश में ऑलरेडी रिकॉर्ड पे पहुंचा है। होलसेल प्राइस जिसको कहते हैं, जो कि जो होलसेल मार्केट के दाम भाव होते हैं, उसका रेट चौदह दशमलव दो प्रतिशत, चौदह दशमलव दो तीन प्रतिशत बढ़ा है, जो कि जो कि ये जो सीरीज है जिसको हम 2011-12 का महंगाई दर नापने का सीरीज मानते हैं, उसमें सबसे ज्यादा है, रिकॉर्ड लेवल पर है। यानी महंगाई हमारे पास, हमारे देश में आ चुकी है। और जो हमारे आसपास जिसको रिटेल कहते हैं, जो हम किराने की दुकान से खरीदते हैं या सब्जी वाले से खरीदते हैं, उसका थोड़ा लैग होता है, 2-3 महीने बाद आते, तो ये भी आने वाला है। और इसका मतलब है कि हमारे यहाँ पे भी महंगाई बढ़ेगा, हो सकता है इंटरेस्ट रेट बढ़े और लोग खर्च करने से डरे, और इसके चलते हमारे देश में ये जो मंदी चल रही है, पहले रिसेशन नीचे गया और अब जो धीरे से बढ़ रहा है, ये और दिनों तक भी रह सकता है, यानी अच्छे दिन आने में और भी देरी हो सकती है। आज का एपिसोड यही था। Newsclick देखते रहिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी जरूर कीजिए।